साढ़े चौदह परसेंट तक की गारंटीड रिटर्न देने वाली pension plan L I C new Jeevan Shanti, इसके बारे में हमने अपनी पिछली वीडियो में बहुत अच्छे तरीके से बात की थी डिटेल में दोस्तों। लेकिन आज जो हम बात करने वाले हैं इसके सेकंड ऑप्शन के बारे में बात करेंगे, जिसमें हस्बैंड वाइफ दोनों को पेंशन मिल सकती है और उनके चले जाने के बाद में उनका जो नॉमिनी होगा उनको पूरा को पूरा पैसा दे दिया जाएगा, वो पैसा जो आज आप इस योजना में निवेश करेंगे। दोस्तों इसे हमने थ्री जनरेशन बेनिफिट प्लान भी कहा है। वो कैसे, एग्जांपल के तौर पे समझाता हूं। पॉलिसी होल्डर के पास 20 लाख रुपए हैं, उन्होंने कहा मुझे आज इस प्लान में निवेश करने हैं, कि बेटे की उम्र भी 35 साल की है, तो अभी पॉलिसी होल्डर ने जो पैसा इसके अंदर निवेश किया है, जो भी उनको मुनाफा जितने परसेंट का भी उनको इंटरेस्ट मिल रहा है, जिस हिसाब से पेंशन मिल रही है, वो अपनी जिंदगी भर लेते रहेंगे और जब इस दुनिया से अलविदा हो जाएंगे तो ये पैसा, ये पेंशन, ये इनकम उनके बेटे को मिलने लगेगी। ये इनकम उनका बेटा एंजॉय करेगा। उसके बाद में जब उनका बेटा भी इस दुनिया से अलविदा हो जाएगा तो उनके नॉमिनी को ये 10 और 20 लाख रुपए जो भी आपने आज निवेश किए हैं इस प्लान के अंदर, वो वापस कर दिए जाते हैं। दोस्तों रेट ऑफ इंटरेस्ट सबसे मजे की बात है, आप अपना खुद फिक्स कर सकते हैं, किसी और प्लान के अंदर ये सुविधा आपको नहीं मिलेगी। यहां पर आपको मिलता है डिफरमेंट पीरियड। डिफरेंट पीरियड का मतलब ये होता है, मान लीजिए आपने बोला यार मुझे एक साल से लेके 12 साल का गैप चाहिए, मैंने आज पैसा निवेश किया है बट मुझे इस साल नहीं चाहिए, अगले साल नहीं चाहिए, इतने साल बाद लेट आप शुरू करेंगे उतना आपका रेट ऑफ इंटरेस्ट बढ़ता रहेगा जो मैक्सिमम साढ़े चौदह परसेंट तक जा सकता है। तो दोस्तों आज इस वीडियो में हम जो बात करने वाले हैं वो जॉइंट लाइफ ऑप्शन के बारे में बात करने वाले हैं। रेट ऑफ इंटरेस्ट के बारे में एक एग्जांपल मैं आपको देता हूं कि क्यों अभी से हमें अच्छे रेट ऑफ इंटरेस्ट का निवेश करना चाहिए। दोस्तों अभी आप कहीं भी प्लान ले सकते हैं, आपको जो रेट ऑफ इंटरेस्ट मिल रहा है सात परसेंट, आठ परसेंट, नौ परसेंट, ये तो खैर मैं ज्यादा बोल रहा हूं बट फिर भी एग्जाम्पल के तौर पर लेते हैं। 2023 में आपने एक जगह निवेश किया जहां पर आपको सात परसेंट का रेट ऑफ इंटरेस्ट मिल रहा है, ठीक है। अब 2033 में भी क्या आपको सेम रेट ऑफ इंटरेस्ट मिलेगा या नहीं मिलेगा, इसका जवाब आपके पास जरूर है। अगर मैं 10 साल और आगे की बात करूं, यानी कि 2043 की अगर मैं बात करूं, तो क्या ये रेट ऑफ इंटरेस्ट आपको मिलने वाला है? नहीं दोस्तों, अगर आपकी उम्र आज 30 साल की है तो 2033 में आप 40 साल के हो जाएंगे और 40 साल से लेकर 70 साल तक आपको रेट ऑफ इंटरेस्ट अगर आपको पता हो आज ही कि आपको इतना मिलने वाला है, तो इससे बेहतर चीज क्या होगी। और उससे भी मजे की बात तो यह है कि आपको 12 से लेके 14% तक का रिटर्न दिया जा रहा है, वो भी गारंटीड पूरे 100 सालों तक। उसके लिए आपको और कहीं जगह निवेश करने की जरूरत नहीं पड़ी, आप इस प्लान के अंदर कर सकते हैं। दोस्तों आज इस प्लान के अंदर जॉइंट लाइफ के ऑप्शन के बारे में बात करेंगे, उसके अंदर जाने एलिजिबिलिटी क्या है, डेथ क्लेम में कितना पैसा मिलता है, लोन सरेंडर कैसे मिल सकता है, कौन जॉइंट लाइफ में ऐड हो सकता है, अगर कोई हैंडीकैप है उसके लिए क्राइटेरिया क्या है, कोई थर्ड जेंडर है उसके लिए क्राइटेरिया क्या है, कोई एनआरआई है उसके लिए क्राइटेरिया क्या है। चलिए दोस्तों वीडियो की शुरुआत करते हैं बिना देरी किए हुए।
एलिजिबिलिटी के बारे में बात करते हैं। मिनिमम एज ऑफ एंट्री 30 साल की उम्र का व्यक्ति इस प्लान को ले सकता है। मैक्सिमम एज ऑफ एंट्री 80 साल के व्यक्ति तक इस प्लान को लिया जा सकता है।
दोस्तों मिनिमम डिफरमेंट पीरियड एक साल से लेके 12 सालों तक इसके अंदर आपको मिलेगा। डिफरमेंट पीरियड का मतलब ये होता है कि आज आपने पैसे इन्वेस्ट किए, उस दौरान आप कितने सालों तक पेंशन नहीं लेने वाले हैं, यानी कि दो साल का अगर आपने चुनाव किया तो दो साल का डिफरमेंट पीरियड रहेगा इसके अंदर। ये मैक्सिमम बारह सालों तक आप चूज कर सकते हो, वो आपकी रिक्वायरमेंट के ऊपर निर्भर करता है। दोस्तों मिनिमम इन्वेस्टमेंट आप इसके अंदर डेढ़ लाख रुपए की कर सकते हैं। और कई बार लोग कहते हैं यार मेरे पास इतना पैसा नहीं है, मैं एक बार में पैसे नहीं दे सकता, तो मैं आपको रिकमेंड करूंगा Lic Jeevan Umang plan लीजिए। ये एक प्लान ऐसा है जो आप किस्तों पे दे सकते हैं, साल साल दीजिए, उसके बाद आपको गारंटेड इनकम मिलती है। यहाँ पर हम जिस पेंशन की बात करने वाले हैं दोस्तों, वो पहले ही दिन से गारंटीड है और फिक्स है कि कितनी आपको मिलने वाली है। और दोस्तों सबसे मजे की बात तो ये है, ये जो पेंशन है ना, कल को अगर मार्केट का ब्याज दर गिरेगा, किसी बैंक का रेट ऑफ इंटरेस्ट गिर जाएगा, तो भी आपको आज की डेट में तय हुआ ही रेट ऑफ इंटरेस्ट मिलने वाला है। दोस्तों दोस्तों इस प्लान के अंदर पेंशन कब रुक सकती है, उसकी दो कंडीशंस हैं, उसके बारे में भी जान लेते हैं। सबसे पहले मान लीजिए किसी व्यक्ति के साथ कोई दुर्घटना हो जाती है, वो इस दुनिया को अलविदा कर देते हैं, तब उनकी पेंशन रुक जाती है। सेकंड, जब वो इस पॉलिसी को सरेंडर कर देंगे तो उसके बाद उनकी पेंशन रुक जाएगी। दोस्तों New Jeevan Shanti 858 ये पेंशन प्लान आप दो ऑप्शंस में ले सकते हैं। क्या है वो ऑप्शन? सिंगल लाइफ अगर आप चूज करते हैं तो उसमें आपको खुद पेंशन मिलेगी, उसके साथ आप किसी और को नहीं जोड़ सकते हैं। अगर हम बात करें Joint Life की, तो आप इसमें एक Joint Life जोड़ सकते हैं जिनकी उम्र 30 साल से ज़्यादा होनी चाहिए। आप या फिर आपकी वाइफ, आप या फिर आपके बच्चे, आप या फिर आपके भाई बहन। दोस्तों अगर कोई Joint Life हैंडीकैप है तो मिनिमम अमाउंट पचास हज़ार रुपये से भी स्टार्ट कर सकते हैं और उसमें एज की कोई लिमिट नहीं होगी। New Jeevan Shanti 858 plan के अंदर दोस्तों जैसा हम गुड़ डालेंगे उतना मीठा होगा, जैसी इन्वेस्टमेंट करेंगे उतनी रिटर्न हमको मिलने वाली है। बट हमेशा ध्यान रखिएगा, जब भी आप अपना पेंशन मोड चूज करें तो इस चीज़ का ध्यान रखना है दोस्तों। मिनिमम पेंशन अगर आप चूज करें मंथली तो हज़ार रुपये होनी चाहिए, क्वार्टरली तीन हज़ार, हाफ ईयरली छः हज़ार और ईयरली बारह हज़ार।
दोस्तों ये भी ध्यान रखिएगा, हाफ ईयरली मोड चूज करेंगे तो दो परसेंट तक का नुकसान होगा, क्वार्टरली में तीन और मंथली में चार।
चलिए दोस्तों तो इस प्लान की कैलकुलेशन स्टार्ट करते हैं। सर आकाश जिनकी उम्र 40 साल की है, उन्होंने प्रीमियम पे किया है 10 लाख रुपए का, जिसमें उनको 18% का जीएसटी भी देना पड़ता है, जो होता है अट्ठारह हज़ार रुपये। यानी कि टोटल पैसा वो जो जमा करेंगे इस पॉलिसी के अंदर वो होगा दस लाख अट्ठारह हज़ार रुपये का। और अगर कोई एनआरआई व्यक्ति इस प्लान को लेता है तो उन्हें जीएसटी देने की जरूरत नहीं है दोस्तों। में दोस्तों इन केस ऑफ डेथ अगर पॉलिसी होल्डर को अभी तक पेंशन नहीं मिली है तो उनकी मृत्यु के दौरान उनको जो अमाउंट उन्होंने इन्वेस्ट किया था वो भी मिल जाएगा और गारंटीड बोनस भी मिल जाएगा। और अगर पेंशन चालू हो चुकी है तो उसके बाद में जो परचेज अमाउंट है वो उनके नॉमिनी को दे दिया जाता है। और अगर उन्होंने पॉलिसी के अंदर कोई Joint Life ऐड किया है तो उनको पेंशन मिलेगी, और जब वो भी इस दुनिया को अलविदा कह देंगे तो उनके नॉमिनी को सारा का सारा पैसा दे दिया जाएगा।
दोस्तों, Joint Life के अंदर आपके सेकंड जॉइंट को पैसा मिलता है जो कि पेंशन रहेगी सेम अमाउंट की। उसके बाद आपके नॉमिनी को जितना पैसा आपने इन्वेस्ट किया था वो पूरा का पूरा as an insurance claim amount मिल जाता है। दोस्तों, इस प्लान के अंदर लोन की फैसिलिटी भी है। कितने समय के बाद हम लोन ले सकते हैं वो भी जानते हैं। दोस्तों, तीन महीने बाद इस पॉलिसी के तीन महीने पूरे होने के बाद हम लोन भी ले सकते हैं। सरेंडर के बारे में बात करते हैं, वो भी हम जानते हैं कितने टाइम के बाद हम सरेंडर इसमें कर सकते हैं। पॉलिसी को तीन महीने पूरे होने के बाद इसके अंदर हम सरेंडर कर सकते हैं।
पॉलिसी चालू होने के
तीन साल बाद सरेंडर करते हैं तो जो पैसा हमने जमा किया है उसका पिचहत्तर परसेंट पैसा हमको मिल जाता है। अगर चार साल बाद हम सरेंडर करते हैं तो नब्बे प्रतिशत पैसा हमको इस पॉलिसी के अंदर मिल जाता है। दोस्तों, सबसे अच्छी बात यह है कि इस पॉलिसी को लेने के लिए हमें कोई मेडिकल टेस्ट नहीं कराना पड़ता है। और अगर इस प्लान को थर्ड जेंडर लोग लेना चाहते हैं तो उन्हें ये प्लान मिल जाता है minimum sum assured investment amount जो है दस लाख रुपए से। अगर आप एनआरआई हैं, एफएनआईओ हैं, तो आपको जीएसटी पे करने की ज़रूरत नहीं है इस प्लान के अंदर। दोस्त,
तो यहाँ पर सिंगल लाइफ में अगर इस प्लान को लिया जाता है तो क्या कैलकुलेशन होगी वो आपकी स्क्रीन पे है। मान लीजिए किसी व्यक्ति ने एक साल का डिफरमेंट पीरियड चूज किया है तो उनका सालाना जो इनकम होगा इस पॉलिसी के अंदर वो होता है छिहत्तर हजार तीन सौ रुपए का, जिसका रेट ऑफ इंटरेस्ट होता है 7.5% का। दोस्तों, यहां पर आप देख सकते हैं कितना डिफरेंट पीरियड चूज करने पे कितनी पेंशन आपको yearly, half yearly, quarterly, monthly मिलेगी और क्या रेट ऑफ इंटरेस्ट मिलने वाला है। दोस्तों, यहां पर अगर आप 12 साल का डिफरमेंट पीरियड चूज करते हैं तो आपका रेट ऑफ इंटरेस्ट तकरीबन 14.36% का हो जाएगा और जिसमें आपकी जो पेंशन होगी वो एक लाख छियालीस हजार दो सौ रुपए साल की मिलेगी और ये जिंदगी भर मिलती रहेगी। तो दोस्तों, ये कैलकुलेशन आप पॉज करके देख सकते हैं सिंगल लाइफ के लिए। अब हम बात करते हैं अगर व्यक्ति ने अपनी वाइफ को भी इस पॉलिसी में ऐड कराया हुआ है तो कितनी पेंशन पहले उनको मिलेगी, उनके चले जाने के बाद में उनकी वाइफ को मिलेगी और उनकी वाइफ के चले जाने के बाद में ये 10 लाख रुपए नॉमिनी को वापस दे दिए जाएंगे। दोस्तों, आपके सामने स्क्रीन पे जो कैलकुलेशन है राइट साइड वाली वो है Joint Life की। अभी हस्बैंड वाइफ के अकॉर्डिंग हमने कैलकुलेशन की है, इसके बाद हम फादर और सन की कैलकुलेशन भी जरूर करेंगे। तो दोस्तों, यहां पर आप देख सकते हैं अगर आपने Joint Life के अंदर 10 लाख रुपए इन्वेस्ट की हैं तो पहले साल में सालाना आपको 68,900 रुपीस मिलेंगे, जिसका रेट ऑफ इंटरेस्ट होगा 6.77% का। और उसी के अकॉर्डिंग आप देख सकते हैं जितने साल का डिफरमेंट पीरियड आपको चाहिए तो उसी के हिसाब से आप चूज कर सकते हैं। मान लीजिए 12 साल का डिफरेंट पीरियड चूज किया है आपने तो आपको सालाना इनकम एक लाख तीस हजार पांच सौ रुपए की मिलेगी और आपके चले जाने के बाद में आपकी वाइफ को ये पेंशन सेम अमाउंट दिया जाएगा। और उनके भी चले जाने के बाद में जो 10 लाख रुपए आज 2023 में आप इस पॉलिसी के अंदर इन्वेस्ट करेंगे वो आपके नॉमिनी को दे दिया जाएगा। तो दोस्तों, ये कैलकुलेशन आप पॉज करके दोनों देख सकते हैं कि सिंगल लाइफ में कितना आपको पेंशन मिलेगा और Joint Life में कितना पेंशन मिलेगा। अब मैं अगली कैलकुलेशन कर देता हूं जिसमें फादर और सन की कैलकुलेशन होगी।
दोस्तों यहाँ पे सिंगल लाइफ में कितना पैसा मिलेगा वो ऑलरेडी आपको बता चुके हैं 60 साल की उम्र में। बट यहाँ पर हम देखते हैं राइट साइड में जहां लिखा है deferment annuity for joint life. जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर जो कैलकुलेशन है Joint Life वाली है, जिसमें पिता की उम्र 60 साल की है और बेटे की उम्र 30 साल की है। इसके कहने का मतलब ये हुआ कि जो भी अमाउंट का आपका पेंशन मिलने वाला है, सपोज मैं बात करता हूं कि 12 साल का डिफरमेंट पीरियड चूज किया है सन और फादर ने दोनों Joint Life के अंदर, तो उनको 12 साल के बाद में जो पेंशन मिलेगी उसका रेट ऑफ इंटरेस्ट होगा 11.13% का, ठीक है। और जो पेंशन का अमाउंट होगा वो होगा 1,13,300 रुपए के आसपास का। तो ये जो 1,13,300 का अमाउंट है, पहले तो फादर को लाइफ लॉन्ग मिलता रहेगा जब तक वो जीवित रहेंगे। उनके चले जाने के बाद में उनके बेटे को ये अमाउंट मिलता रहेगा जब तक वो जीवित रहेंगे, और उनके भी चले जाने के बाद में जो उनका नॉमिनी होगा यानी कि थर्ड जनरेशन, उनको ये पैसा दे दिया जाएगा 10 लाख रुपए पूरा का पूरा। तो दोस्तों अगर मैं बात करूं कि पिताजी की उम्र 60 साल की है अभी, राइट, अगर एक 10 और 20 साल यानी 10 साल भी मान लो कि 70 सालों तक अगर वो रहते हैं और उसके बाद उनके बेटे की उम्र 40 साल की हो जाएगी, तो 40 साल से लेके उनका बेटा भी अगर 70 साल तक जीते हैं तो तकरीबन 50 सालों तक इस रेट ऑफ इंटरेस्ट का वो लाभ उठा सकते हैं। वीडियो अच्छी लगी हो तो दोस्तों कमेंट और शेयर जरूर कीजिएगा और ऐसी वीडियो को फिर से आपके सामने लेकर आएंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। नमस्कार, जय हिंद।